नमस्कार फ्रेंड्स, visa2explore में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट हरीश बाली। इस समय हम अंडमान में हैं। आज सुबह हम पोर्ट ब्लेयर से govt. Ferry में चले Havelock Island आने के लिए। पोर्ट ब्लेयर से हैवलॉक तक का जो govt. Ferry का हमारा एक्सपीरियंस है ये आप हमारे दूसरे चैनल हरीश बाली ट्रैवल्स में देखेंगे। 2.5 घंटे के इस सफ़र के बाद हमने एक चीज़ नोटिस करी कि Havelock Island आने से पहले आपको 10 मिनट पहले बाहर की तरफ आ जाना चाहिए, क्योंकि जैसे ही Jetty Point आएगा ferry यहाँ कुछ ही समय रुकेगी और रिटर्न चल देगी। अगर आप बैठे रह गए, क्योंकि यहाँ पे अनाउंसमेंट हो सकता है आप मिस आउट कर दो, तो क्या होगा कि चढ़ने वाले लोग फटाफट चढ़ेंगे और ferry निकल देगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट हिंट मैं आपको दे रहा हूँ। सामने देखिए मैक्रूज का शिप खड़ा हुआ है। अब लोग यहाँ से कहाँ जा रहे हैं मुझको नहीं पता, नील आइलैंड जा रहे हैं या पोर्ट ब्लेयर जा रहे हैं। तो यहाँ तीन बड़े ऑपरेटर हैं, मैक्रूज, govt. फेरीज भी चलती हैं और साथ में ग्रीन ओशन भी चलता है, राइट। और इस तरफ बहुत सारी मेरे को बोट्स दिखाई दे रही हैं। आज यहीं पे दिन भर घूमेंगे, रात को इधर ही रुकेंगे और फिर कल हम नील आइलैंड जाने वाले हैं, राइट। तो चलिए अब हम यहाँ से ना चलते हैं बाहर की तरफ। ये जो सुबह की ferry ली ना, उससे ये फ़ायदा है कि आपको आगे पूरा दिन मिलता है। जेट्टी पे उतरने के बाद ना हमने लगभग 10 किलोमीटर का सफ़र किया और अब हम TSG resort तक पहुंच चुके हैं। हमने यहाँ पर रहने के लिए, मैं इस आइलैंड की बात कर रहा हूँ, पहले ट्राई किया था कि हमें गवर्नमेंट एकोमोडेशन मिल जाए, तो वो नहीं मिली। तो फिर हम सोच रहे थे कि कोई ऐसी जगह देखें जो Radha nagar बीच के पास हो। तो Radha nagar बीच यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, 10 से 12 मिनट लगेंगे पैदल, तो हमें ये उस हिसाब से ठीक लगा। और इससे हिंट में ये मिल रही है कि अगर आपको गवर्नमेंट एकोमोडेशन लेनी है तो 1-1.25 महीना पहले करो, क्योंकि 20 दिन पहले हमें नहीं मिली थी। और अभी तो पीक सीज़न नहीं है, पीक सीज़न नवंबर दिसंबर जनवरी होता है, तो तब तो हो सकता है 1.5 महीना पहले, 2 महीने पहले बुकिंग करवानी हो। इसका हमने जो टैरिफ दिया है ये दिया है 5000 रुपीज़ एक रूम का, यानी हमने 2 रूम लिए हैं तो हमें 10,000 रुपीज़ टैरिफ देना पड़ा। Room is nice, overall comfortable लग रहा है। अब सीन ये है कि टाइम अभी हो रहा है 10:45। अभी हमने यहाँ पर आने के बाद ना टैक्सी वाले से बात करी है कि हमें आज का हमारा प्रोग्राम बनाना है, तो हमें गाड़ी थोड़ी देर में मिल जाएगी, तो हम वो लेके एलिफेंटा बीच जाने वाले हैं।
एलिफेंट बीच जाने के लिए जहाँ से हमने बोट लेनी है ना, वहाँ पहुँच गए हैं। अब मैंने इनका ना पूरा सिस्टम समझ भी लिया है। पर पर्सन एंट्री टिकट है 1000 रुपीज़, मतलब बोट जर्नी का 1000 रुपीज़ पर पर्सन चार्ज है। 10 लोग पूरे हो जाते हैं तो बोट चल पड़ती है। अब हम यहाँ 4 लोग हैं, हो सकता है हमें आधा घंटा वेट करना पड़े पूरा 10 का ग्रुप बनाने में। तो समय बचाने के लिए हमने ये किया कि पूरी बोट प्राइवेट हायर पे ले ली है, जिसका मतलब हमने 10,000 रुपीज़ चार्ज दिया है। तो 4,000 की जगह हम लोग को 10,000 दे रहे हैं, जस्ट because कि हम समय बचाना चाहते हैं। अब इसके अलावा मैंने ये चीज़ नोटिस और करी है कि यहाँ पर ना बड़ी सारी जो एक्टिविटीज़ करवाते हैं एलिफेंट बीच में, यहाँ भैया बड़े अच्छे तरीके से सबके बारे में बताते हैं और ये कह रहे हैं कि आप इधर से निकाल के लेके जाओ जो भी आपको एक्टिविटी करनी है, वहाँ जाके पता नहीं होता नहीं होता। बट एनीवेज मैं इसमें से एक आध एक्टिविटी का टिकट निकाल लेता हूँ। एक तो मुझे आप जेट स्की करा दो और दूसरा सी वॉक दे दो।
जैसे करा दो। सी वॉक
और किसी कारणवश हमें टाइम नहीं मिलता और हम नहीं कर पाते, तो आप
नहीं कर पाते हो तो अगर सी वॉकिंग में आपका 1000 रुपीज़ कट जाएगा उसमें, बाकी आपको रिफंड मिल जाएंगे।
सी वॉक के वैसे है कितने का?
3500 पर पर्सन है उसका, इंक्लूडिंग फोटोग्राफी सर,
अच्छा, तो 4000 रुपीज़ लेगा अगर हम आपसे शॉर्ट भी लेते हैं वीडियो का। फोटोग्राफी में 3,500 रुपये पर पर्सन।
पर पर्सन हिसाब।
ठीक है, साउंड्स गुड। QR code देना।
हाँ, प्योर मैं दे रहा हूँ आपको।
देखिए कभी आप यहाँ पर आओगे ना तो सुबह 8 बजे यहाँ से बोट जानी स्टार्ट होती है और लास्ट यहाँ से बोट 1 बजे जाती है।
जी।
तो इसका मतलब ये है कि अगर आप 2:30 बजे यहाँ पे आ जाओ सोच करके हमको एलिफेंट बीच जाएंगे तो आप नहीं जा पाओगे। 1 बजे लास्ट है और वहाँ से 3:30 लास्ट बीच को क्लोज कर देते हैं। तो क्योंकि फॉरेस्ट एरिया है ना, तो 3:30 वहाँ से चलने का लास्ट है।
लास्ट का बोट वहाँ में ही रहेगा 3 घंटे तक, मतलब 3:30 तक। और बोट का क्रू कैप्टन भी साथ में रहेगा। खाली अपना valuable articles, mobile phone, camera जो भी है, बीच में लॉकर है, लॉकर यूज कर सकते हैं आप लोग एक साथ कोई भी पानी में जाते हैं तो। लेकिन आपको ध्यान में रखना बोट का नाम, अगर आपको टाइम पर नहीं मिला तो बोट का नाम से ट्रैक किया जाएगा, not guest name. Okay, तो ये आपका टिकट है, बोट का नाम शाहीन सी वेज है, ये बोट का वेज।
शाहीन सी वेस, इसको याद रखना है।
ओके,
तो भैया वो बोट पर्सन कहाँ पे है?
अब ऑपरेटर ये आपका बोट, चलिए।
चले भैया आओ। जहाँ पर अभी हम खड़े हैं यहाँ पे वेज ऑप्शंस बहुत ज़्यादा लिमिटेड है। रेस्टोरेंट तो है लेकिन ऐसा कि टेक अवे फटाफट ले लो खा लो टाइप्स, उस प्रकार के वेजिटेरियन में जॉइंट्स नहीं है। थोड़ा सा अच्छे से घूमेंगे तो और ज़्यादा मालूम चलेगा, but on the face of it कम लग रहे हैं। स्टार्ट होने से पहले ना थोड़ा सा बिरयानी खा लेते हैं। ये है जी बिरयानी, 200 रुपीज़ इसका चार्ज है बिरयानी का। ये बताता है आपको नज़दीक में स्टॉल है, वहाँ से लिया। अच्छा सिंपल टेस्ट है। यहाँ की हवा में कुछ तो है कि जैसे हम यहाँ पहुँचे हैं ना, हमें मज़ा आने लगा है।
यहाँ पर आके कुछ ऐसा महसूस हो रहा है जैसे समुद्र, बादल, आसमान, यहाँ का पूरा वातावरण आपसे कुछ बात कर रहा हो। कम शब्दों में बोलेंगे तो ऐसा लगता है जैसे पॉजिटिव एनर्जी आपकी तरफ आ रही है। रास्ते में हम लोग बात करते आ रहे थे तो शुभांकर ने मुझे बताया कि आज देखो सी उतना ज़्यादा रफ नहीं है। आमतौर पे अगर रफ होता है ना तो पानी अंदर उठ उठ के आता है, मतलब आगे से। फाइनली हम एलिफेंटा बीच पहुंच गए हैं, मस्त लग रहा है ना। और यहाँ तो बहुत सारी वाटर एक्टिविटीज चल रही हैं और देखो बरसात चालू हो चुकी है, फिर भी पब्लिक एंजॉय कर रही है। वाह गजब। दिन भर में कितना टूरिस्ट आते हैं यहाँ पे?
यहाँ पे नॉर्मली 1000 से भी ऊपर आते हैं।
1000 से ऊपर। <laughs> मजा आ गया। देखिए अब ना मैं बीच की तरह एक तरफ आया हूँ, यहाँ पर बहुत सारे स्टॉल्स हैं, भेलपूरी, फ्रूट चाट, कोल्ड ड्रिंक, ये मेरे को ज़्यादा दिख रहे हैं, और नारियल पानी तो है ही है। अब यहाँ पर अभी तो एक वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी यहाँ की की अट्रैक्शन है, दूसरा यहाँ का कोरल्स। तो एक काम करते हैं, बरसात में तो वाटर स्पोर्ट्स ना करके हम लोग पहले कोरल्स देखने चलते हैं, ये अच्छा रहेगा। और वहीं पे स्नॉर्कलिंग करेंगे, लौट कर यहाँ पर हम जेट स्की करेंगे। हमारे जो 1000 रुपीज़ पर पर्सन टिकट ली है ना, उसके अंदर फ्री स्नॉर्कलिंग इंक्लूड है। लेकिन अब यहाँ के भैया बोल रहे हैं कि जो पैकेज में रहता है वो 5 मिनट का स्नॉर्कलिंग रहता है। अगर आप डीप सी एक्सपीरियंस लेना चाहते हो स्नॉर्कलिंग का तो वो 15 से 20 मिनट का रहेगा, जिसके लिए 1000 रुपीज़ लगेगा, जिसमें फोटो और वीडियो कॉम्प्लीमेंट्री आप दोगे। तो मैं सोच रहा हूँ जब आए हैं तो थोड़ा खर्चा करके ये एक्सपीरियंस ले लेते हैं। चले।
चलिए मैं आपको गाइड पहनाता हूँ, लाइफ जैकेट फ्लोटर देके मैं आपको भेज देता हूँ।
अच्छा ये भाई आप
कैसा लगे आपका एक्सपीरियंस फिर आप आके बताइए।
हाँ बताते हैं ना, आओ।
चलिए।
ये माइक्रोफोन छोड़ के जाना पड़ेगा।
पैर पीछे जाना चाहिए सर, ठीक है। हाँ, डाउन कीजिए फेस को, पैर उठाइए ऊपर। छाती के ऊपर लेट जाइए सर।
काफ़ी ज़माने के बाद स्नॉर्कलिंग करी है, काफ़ी साल पहले एक बार करी थी और आज यहाँ पर देखो इन्होंने क्या किया, एक मास्क पहनाया और वो जो लोग दिख रहे हैं ना आपको, वहाँ पर हमको ले गए। लगभग समझ लो 100-125 मीटर आगे तक गए। हमने रास्ते में कोरल्स देखे, बहुत सारी फिश देखी, छोटी छोटी फिश तो नज़दीक में ही थी, और कुछ एक हमने बड़ी फिश भी देखी, खास तौर पे पैरेट फिश। अब ये लोग करते क्या, जो गाइड होते हैं ना वो साथ साथ आपके स्विम कर रहे होते हैं, तो आप भी स्विम ही कर रहे हो एक तरह से, तो वो आपको बताते रहते हैं हेड ऊपर करके कि ये फिश है, तो पानी में साउंड सुनाई दे जाती है। Overall good experience. अब इसमें हमारे लगभग 20 मिनट के करीब लगे हैं जाने में और वापस आने में, राइट। आओ आगे चलते हैं। अब यहाँ पर ना, जैसे मैंने पहले भी बहुत बार बताया कि अचानक बरसात हो जाती है। अब देखो ये बरसात का कोई मौसम ही नहीं है, धूप निकली हुई है और फिर से बरसात स्टार्ट हो गई। अब मैं जेट स्की करने जा रहा हूँ। जेट स्की का जो टिकट है वो तो हमने बाहर ही निकलवा लिया था जब आए हैं ना उससे पहले। अब यहाँ आके मेरे को एक आइडिया लगा है कि बेटर आइडिया ये है, मतलब ज़्यादा अच्छा ये है कि आप यहाँ पर आ जाओ और यहाँ पर टिकट्स निकालो। उससे एडवांटेज ये है कि जो एक्टिविटी करने में आपका मन कर रहा है पहले एक कर लो, फिर दोबारा दूसरे की निकाल लो, रादर देन एक साथ ही चार एक्टिविटी की टिकट निकाली और फिर बाद में रियलाइज़ किया फॉर सम रीज़न आपको मन हो रहा था कि एक को डबल बार करना और एक को कैंसिल करना, तो बेटर है ना एज पर इंटरेस्ट टिकट निकालते रहो पेमेंट कर करके, और ऐसा मुझको लगता है that's a better idea. अब मैं सोच रहा हूँ कि बनाना राइड कर लें, तो भैया एक बात बताओ, मेरे साथ कौन बैठेगा?
आपका साथ गाइड रहेगा। अकेले जा रहे हो?
गाइड रहेगा? हाँ, गाइड कहाँ है?
आपका साथ गाइड रहेगा हमारा। गाइड भी राइट में गए हो।
बुला लो गाइड को, बुला लो। और दूसरा ये जो डिस्को है इसका क्या चार्ज है?
600 पर पर्सन।
600 रुपये। बनाना राइड का भी 600 पर पर्सन।
हाँ, जितने भी एक्टिविटीज़ है 600 पर पर्सन।
सही है, ये भी सही है। 600 रुपये पर पर्सन के हिसाब से आपको ज़्यादा सोचना नहीं है, इसके 400, इसके 800, 600 रुपये पर पर्सन फ्लैट।
बोर्ड में।
हो सकता है ये वीडियो देखते समय आपको ऐसा लग रहा हो कि ऑन फेस कैमरा बहुत ज़्यादा है, जो सराउंडिंग के सीन्स है ना वो इस वीडियो में आपको अभी तक कम देखने को मिले और एंड तक वीडियो ऐसा ही चलेगा। इसका रीज़न ये है कि आज सेकंड टाइम हमारे कैमरे में पानी चला गया। पिछले एपिसोड में आपने देखा हम चिड़िया टापू और मुंडा पहाड़ी गए थे ना, वहाँ बरसात होने की वजह से कैमरे में पानी गया, तो हमने जैसे तैसे करके थोड़ा पानी सुखा दिया। लेकिन आज दोबारा पानी जाने की वजह से हमारा सेकेंडरी कैमरे का डेटा कंप्लीटली लॉस हो गया। तो इसकी वजह से इस एपिसोड में आपको बी रोल्स बहुत कम देखने को मिलेंगे।
बनाना राइड ना मैंने यहाँ पे बहुत इंजॉय करी, और भैया thank you, आपने मस्त हमें इंजॉय करवाया है। मतलब बीच में पता क्या है, वो जो आप पाँव डालकर पानी ऊपर आता था ना, उसका खूब मज़ा आया। अब ऑब्वियस है क्योंकि मैं अकेला था ना, तो थोड़ा आंखों में भी पानी जाने का चांस होता है और मेरी आइज़ में थोड़ा पानी चला गया। तो अब मैं ये सोच रहा हूँ कि क्या करूँ, सी वॉक करूँ कि ना करूँ, क्योंकि नेचुरल है ना, आइज़ में जाए तो पानी जाने से थोड़ा ईचिंग हो जाता है, सॉल्ट वाटर है। तो एक काम करता हूँ, बेटर रहेगा मैं सी वॉक अवॉइड करूँ। उसके लिए क्या करते हैं हम लोग ना यहाँ से वापस चलते हैं। वो बोला था 1000 रुपीज़ कटेगा, तो मैं 4000 रुपये में से 3000 रुपये वापस ले लूँगा। बाकी भाई एक चीज़ मैं ख़ास तौर पे बोलना चाहूँगा, आज ये बनाना राइड का मज़ा मेरे को आपके साथ बहुत आया, thank you. Shower करके मैं आता हूँ और उसके बाद आपकी बोट तक चलेंगे, ठीक है? अरे जैकेट तो रहेगी। मैं शॉवर लेकर आ गया हूँ। 50 रुपीज़ पर पर्सन शॉवर का चार्ज है। अब मैं सोच रहा हूँ यहाँ से जाने से पहले कुछ खा लूँ। भेल पूड़ी, पापड़ी चाट, पापड़ी चाट भी है क्या आपके पास?
हाँ, पपड़ी चाट है।
पापड़ी चाट और भेलपूरी है।
हाँ, भेलपुरी भी है।
चलो अब फिलहाल आप मुझे भेलपूरी दे दो।
भुजिया चाट,
कितने का ये जो बना है?
भेलपुरी
पहले से रेडी कर दिया आपने? 60 रुपीज़ भेलपूरी, गुड है। और वैसे भी वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी करके आओ और ऐसे कुछ चटपटा मिल जाए, ऐसा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे देखिए प्रॉपर फूड नहीं मिलेगा आपको, जो अभी हमने आके देखा है। यहाँ पे इस तरह के स्नैक आइटम अवेलेबल है, मतलब दाल चावल जैसा आइटम नहीं है। और क्या आपके पास?
पापड़ी चाट बनाना, वो बहुत टेस्टी बनता है एलिफेंटा का।
पापड़ी चाट है, खट्टा मीठा रहेगा पापड़ी चाट आपका 200 का रहेगा।
पापड़ी चाट कितने का है? 100 रुपीज़ का। हाँ, अपने हिसाब से बढ़िया बनाओ। मुझे लग रहा था आप ये पापड़ी चाट में दही डालोगे,
दही नहीं, ये थोड़ा अलग बनता है।
अलग किस्म का। आपका साथी कहाँ पे है?
जी सर, यहाँ पे आ रहे हैं अभी, वो गए होते यही तो थोड़ा पेमेंट वगैरह करने गए हो।
मेरे को यहाँ पर ना दो चीज़ करके बड़ी खुशी हुई है। Number 1 banana ride, number 2 papdi chaat. Bhelpuri अपनी जगह है, ये चीज़ अपनी जगह है। और सही बताऊँ, पापड़ी चाट ना आज से पहले हमने सिर्फ दही के साथ खाया है, हमें वो माइंड में स्वाद था, लेकिन ये चीज़ बड़ी चटपटी है, चटपट स्वाद है।
दही वाला अलग है, ये वाला अलग है।
बहुत बढ़िया, लवली। आपका साथी आ जाए तो हम चलते हैं यहाँ से। यहाँ तो फ़ोन भी नहीं कर सकते, नेटवर्क ही नहीं है।
नेटवर्क नहीं है सर
आपके Havelock Island में अच्छा नेटवर्क किसका सबसे नंबर 1?
यहाँ पे। अभी एयरटेल भी चल रहा है, जियो भी अच्छा।
एयरटेल और जियो चल रहा है। हमारे होटल में तो जियो आ नहीं रहा, एयरटेल आ रहा है।
एयरटेल जियो मतलब जियो चलता है, ऐसे नहीं चलता नहीं है, चलता है, लेकिन उसका अलग रेंज है, अलग साइड में जाना पड़ता है। और यहाँ पे अभी अभी फिलहाल बीएसएनएल भी बहुत अच्छा है, बीएसएनएल भी बहुत अच्छा है।
बीएसएनएल, एयरटेल और जियो।
एयरटेल, बीएसएनएल, जियो तीन ही एक्टिव है।
अब वैसे ये आइलैंड ना खाली हो गया, देखो सब लोग निकल रहे हैं यहाँ से। समय हो गया 3:32, 3:30। यहाँ से आधा घंटा पहुंचने में लगेगा, 4-5 तक हम वहां पहुंचेंगे। 4:20, 4:25 तक राधानगर बीच या 4:30 तक राधानगर बीच। चलिए जी चलते हैं। अंडमान के बारे में सोचते ही हमें सबसे पहले ख्याल में आता है यहाँ के खूबसूरत sea beaches, water sports activity, खासतौर पे स्कूबा डाइव एक्सपीरियंस। मुझे लगता है सी बीचेस के अलावा भी यहाँ पर बहुत कुछ है। यहाँ का वातावरण, रोड पे चलते हुए जब आप लेफ्ट और राइट दोनों तरफ ग्रीनरी देखते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगता है। बोलते हैं ना मनमोहक एक्सपीरियंस। यहाँ की हवा, हवा में ताजगी, आसमान, क्लाउड्स और ना के बराबर ट्रैफिक। ट्रैफिक सिग्नल तो आपको एक भी नहीं मिलेगा। पोर्ट ब्लेयर में पहले कोई भी ट्रैफिक सिग्नल नहीं था, लेकिन अब टूरिस्ट इनफ्लो ज़्यादा होने की वजह से पोर्ट ब्लेयर में एक या दो जगह ट्रैफिक सिग्नल लग चुके हैं। लेकिन जैसे अभी हम Havelock में हैं तो यहाँ पर जो गांव जैसी वाइब्स आ रही है ना, बहुत ज़बरदस्त है। राधानगर बीच के पास हम पहुंच गए हैं। अब यहाँ से हम ना सीधे बीच की तरफ चलते हैं। ये जो बीच है ना बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग इस वजह से है, ब्लू फ्लैग बीच है। इंडिया में बहुत ज़्यादा सी बीचेस नहीं है जिनको ब्लू फ्लैग रिकग्निशन है, लेकिन जो भी कम है उनमें से एक ही है। अच्छा, लोग देखो पानी में कितनी अंदर तक उतरे हुए हैं। इतने साल से हम लोग सुनते आ रहे थे अंडमान जाओगे तो Havelock जाना, Havelock जाओगे तो राधानगर बीच पहुंचकर आपको बहुत मज़ा आएगा। और अभी यहाँ आए हुए सिर्फ 1 मिनट हुआ है, मतलब हमने एंट्री ली है, दिल खुश हो गया। What a natural beauty. लोग पानी के अंदर कितना एंजॉय कर रहे हैं। मेरे को आज ही ना यहाँ पर आने के बाद किसी ने बोला था कि आप थोड़ा बहुत पानी में स्विमिंग करना चाहते हो, मतलब नज़दीक नज़दीक में, तो आप पानी में एंजॉय कर सकते हो। लेकिन जैसे आमतौर पे हर बीच में होता है कि नज़दीक नज़दीक तो ठीक है, लेकिन अगर आप अंदर चले जाओ तो समुद्र का पानी खींचता है, तो सेफ्टी फर्स्ट। भले अभी हम इतना एंजॉय करके आए हैं, फिर भी मन हो रहा है राधानगर बीच को थोड़ा सा पानी में उतर के महसूस करें। वाह, नाइस।
एक चीज़ ना यहाँ पर और नोटिस करने वाली है, सैंड जो है ना, देखो आप, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। आमतौर पे हर सी बीच में इतनी सॉफ्ट सैंड नहीं होती जितनी यहाँ महसूस हो रही है। सैंड का कलर ही देखो ना, ग्रे ग्रे और वाइट का मिक्स है।
राधानगर बीच पे पानी में जाने के समय समाप्त हो चुके हैं। जितने पर्यटक पानी में हैं, अब सभी को सतर्क किया जाता है कि आप लोग पानी से बाहर आ जाए।
Havelock island के बारे में सोचते ही ना सबसे पहले ख्याल में आता है Radha nagar बीच, क्योंकि बीच बहुत ज़्यादा फेमस है। लेकिन मुझे Radha nagar बीच से भी ज़्यादा अच्छा भरतपुर बीच लगा, जो आप आने वाले एपिसोड में नील आइलैंड में देखेंगे। नील आइलैंड का नया नाम है शहीद द्वीप। सामने की तरफ आपको जो बहुत सारे पेड़ दिख रहे हैं ना, इनको अगर हम फॉलो करेंगे, मतलब पूरा बीच साइड से देखते देखते पूरा टर्न लेंगे, तो हमें ऐसा महसूस होगा जैसे एक सी है, अल्फ़ाबेट सी होता है ना, तो समुद्र उसके सामने है। तो ये भी बड़ी नेचुरल ब्यूटी को चार चांद लगा रहा है। और ओवरऑल समझ लीजिए यहाँ पर आके मज़ा तो खूब आया। और एक चीज़ मैंने अभी नोटिस करी है कि यहाँ पर जो हट्स बनी हुई है ना, ये भी काफ़ी लगभग 8 से 10 हट हैं, तो काफ़ी टूरिस्ट क्या है यहाँ पर हट्स में भी बैठे हुए हैं और वहाँ से समुद्र का नज़ारा ले रहे हैं। ग्रेट है। तो यहाँ पहुँचे हुए लगभग 50 मिनट के करीब का टाइम हो गया है और 5 से 7 मिनट के अंदर अंधेरा हो जाएगा। अब यहाँ से ना हम बाहर चलते हैं और नज़दीक में कोई ईटरी देखकर या तो अर्ली डिनर कर लेंगे या स्नैक्स खा के निकल जाएंगे। आइए जी। पार्किंग के सामने 4-5 ईटरीज हैं, उन्हीं में से हम एक ईटरी में आए हैं और हमने अपने लिए क्या मंगाया, पनीर भुर्जी और दाल। अच्छी बात यह है कि इन्होंने हमें तवा चपाती दे दी। मेरी जनरल प्रेफरेंस मैंने पहले भी बताया था बहुत बार, ये रहती है कि तंदूरी रोटी की जगह मुझे तवा चपाती मिल जाए। अरे बहुत लाइट चपाती है, बहुत सिंपल टेस्ट है। आमतौर पे हमारे घरों में भी जो पनीर भुर्जी मिलती है ना, उसमें मसाले ज़्यादा होते हैं, लेकिन उससे भी कम है। टेस्ट अच्छा है, ओवरऑल गुड। दाल ठीक है, जस्ट ओके। पनीर भुर्जी मुझको अच्छी लगी।
हमारे देश में कहीं पर भी आप सफ़र करते हो ना तो आपको लोकल फूड तो हर जगह खाने को मिलता ही है, लेकिन जब आप अंडमान आएंगे तो आप नोटिस करेंगे यहाँ पर आपको लोकल ट्राइबल फूड कहीं पर भी खाने को नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर हर कम्युनिटी के लोग रहते हैं, वो अपना खाना बनाते हैं या रेस्टोरेंट्स वाले generally north Indian south Indian ज़्यादा सर्व करते हैं। अगर हम कम्युनिटी की बात करें तो बंगाली कम्युनिटी के लोग यहाँ पर ज़्यादा हैं। ट्राइब्स जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर टूरिस्ट नहीं जा सकते। वैसे पोर्ट ब्लेयर से जब आप बारातांग जाएंगे तो आप ट्राइबल एरिया से निकलते हुए जाएंगे, लेकिन वहाँ पर रुकना बिल्कुल अलाउड नहीं है, और रुकना तो बहुत बात की बात है, आप रास्ते में फोटो भी नहीं निकाल सकते। इस समय शाम के 6:30 बजे का टाइम है। हम लोग आज का दिन यहीं पे एंड कर रहे हैं। मेनलैंड में जब हम सफ़र करते हैं तो शाम को 6:30 डे एंड होने का मतलब हो गया बहुत बड़ी बात होगी। मेरे को याद भी नहीं आखिरी बार कब हुआ था, एक आध बार तो हुआ बट कंटिन्यूसली कभी नहीं होता हमारे साथ, 3 बार भी कि हमने 6:30 बजे डे एंड कर दिया हो। लेकिन यहाँ पर 5 बजे अंधेरा हो जाता है, 6:30 बजे और ज़्यादा अंधेरा हो जाता है, 7 बजे तक सबका डिनर हो जाता है और 8 बजे रोड पे कोई नहीं दिखेगा। मैं इधर Havelock की बात कर रहा हूँ और पोर्ट ब्लेयर में भी रात के 9 बजे के बाद एकदम शांति। मैंने पहले भी जिक्र किया था कि रात में 9:15 बजे 9:30 बजे अगर आप किसी को पोर्ट ब्लेयर में या कहीं कॉल करो तो it's a very odd time. सुबह 6 बजे करो परफेक्टली ऑल राइट। एनीवेज अभी लेकिन ये बाज़ार खुला हुआ है जहाँ पर हमने डिनर किया, उसके बगल के कुछ ईटरीज हैं। यहाँ से हमारा होटल वॉकिंग डिस्टेंस पर है, 10 मिनट में पहुँच जाएंगे। और कल का हमारा प्रोग्राम रहेगा सुबह अर्ली मॉर्निंग हम काला पत्थर सनराइज़ देखने के लिए जाएंगे। थोड़ी हिम्मत करनी पड़ेगी वहाँ जाने के लिए, क्योंकि 4:30 बजे हमें निकलना होगा सनराइज़ देखने के लिए, 4:30 4:20 तक, तभी हम सही टाइम पहुँच पाएंगे। Bye bye, thanks for your time.